आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, the question is oxygen dissolved in water exert करती है partial pressure 20 kilo pascal. Molar solubility oxygen की बतानी है इस टर्म में, KH गिवन है हमें एंड डेंसिटी गिवन है वाटर की जो dissolved ऑक्सीजन में। तो देखो आपको पता है जो हमारा यहाँ पे क्या होता है according to the Henry's constant, Henry's law क्या कहता है, यहाँ पे हमारा P किसके इक्वल हो जाएगा, Henry constant multiplied with its mole fraction, ठीक है। और यहाँ पे हमें कितना गिवन है पार्शियल प्रेशर, ये P हमारा पार्शियल प्रेशर रहता है 20 किलो पास्कल। तो 20 किलो पास्कल को हम पास्कल में लिखें तो 1 किलो पास्कल में कितने पास्कल होंगे, 10 raise to the power 3 pascal. तो ये कितना हो गया 20 into 10 raise to the power 3 pascal, ठीक है। और हेनरी कांस्टेंट भी हमें किलो पास्कल में गिवन है, तो 8 multiplied with 10 raise to the power 4 into 10 raise to the power 3 हो जाएगा। हमने इसको किस में कन्वर्ट कर लिया, पास्कल में। और अब हमें बात करनी है मोल फ्रैक्शन की। मोल फ्रैक्शन कैसे कैलकुलेट करते हैं, हमें जिसके लिए निकालना है उसके मोल्स अपॉन में टोटल के। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, number of moles of oxygen upon number of moles of oxygen plus number of moles of water, ये टोटल के लिए आ जाएगा। और आपको पता है कि 1 मोल वाटर में हमारा 1 मोल ऑफ वाटर में कितना होता है हमारा 18 ग्राम, और वाटर की डेंसिटी 1, तो ये कितना हो जाएगा 18 एम एल वाटर डिसॉल्व होता है। तो अब यहाँ पे हम क्या बोल सकते हैं कि, और अगर हम इसको फर्दर सॉल्व करें तो अब हम इसको अगर इसको इस साइड लेंगे तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन फोर थाउजेंड, ठीक है ना, ये 4000 आ जाएगा, यहाँ बच जाएगा। ये हम किस टर्म में डील कर रहे हैं, सॉल्युबिलिटी, मोलर सॉल्युबिलिटी के टर्म में। तो number of moles of O two plus number of moles of water, और ये हमारा कंपैरेटिवली किसके इक्वल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे number of moles of water बहुत ज्यादा है, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा number of moles of H two O, ठीक है। तो आपको यहाँ पे पता चला कि 1 मोल वाटर में 18 एम एल डिसॉल्व होता है, तो यहाँ पे कितने में डिसॉल्व होगा, one upon four thousand moles of oxygen में, ठीक है ना। तो अगर अब हम मुझे निकालनी है मोलर सॉल्युबिलिटी तो मैं क्या कर सकती हूँ, वन अपॉन फोर थाउजेंड, इसको डिवाइड कर देंगे 18 से, मल्टीप्लाई कर देंगे 1000 से, तो ये कैलकुलेट होकर ऑलमोस्ट आता है one upon seventy two mole पर डेसीमीटर क्यूब। और हम आगे क्या लिख सकते हैं, जब हम इसको सॉल्व करते हैं तो it comes out one three eight eight point eight nine into ten raise to the power minus five mole पर डेसीमीटर क्यूब, जिसको हम राउंड ऑफ करके लिख सकते हैं 1389, क्योंकि इस वे में बताना था dash into ten raise to the power minus five, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा 1389, ठीक है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।